Hello students, welcome to Brilliant Minds. I am Aarti, your maths teacher. आज हम स्टार्ट करेंगे अपनी Class 8 के बुक Selina Concise Mathematics में से chapter number 9 interest, simple and compound interest के रिलेटेड है हमारा पूरा चैप्टर। हमने ऑलरेडी 9A exercise complete कर ली है, 9B के भी क्वेश्चन नंबर 1 2 3 कंप्लीट कर लिए हैं। उन सारी वीडियोस का लिंक आप डिस्क्रिप्शन में जाके आपकी Class 8 की प्लेलिस्ट मैंने ऑलरेडी चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बना दी है, तो चैप्टर 9 की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी इंटरेस्ट नेम से, तो आप जाके सारी वीडियोस देख सकते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे 9B क्वेश्चन नंबर 4 से। इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe the channel and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहे। And also like the video and share this video with your friends. चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर 4 में हमें बताया है rupees 4000 amount to this. It means आपका प्रिंसिपल क्या हो गया इस क्वेश्चन में, हमारा प्रिंसिपल है 4000 रुपीज़ एंड अमाउंट कितनी बन गई, amount is rupees 5000 in 8 years. And आप टाइम लिख देंगे, time is equal to 8 years. Then in what time will 2100 amount to this. हमें बताना है कि कितने टाइम में 2100 बन जाएगा 2800। इट मीन्स हमें क्या फाइंड करना है, सबसे पहले हमें रेट चाहिए, टाइम निकालना है तो रेट भी तो चाहिए होगा। तो हम हमारे पास देखिए यहाँ पे कितनी सारी हम इंफॉर्मेशन है, इस, इसकी हेल्प से हम क्या फाइंड कर सकते हैं, रेट कैसे। अब आप सबको पता है रेट का फॉर्मूला होता है S I into hundred P into T. तो उसके लिए पहले हमें एस आई चाहिए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे simple interest S I, formula is amount minus principal. S I के टू फॉर्मूलाज होते हैं, तो ये भी हमारा एक फॉर्मूला है। हमारे पास अमाउंट है, अमाउंट में से हम अपना प्रिंसिपल सब्ट्रैक्ट कर देंगे, हमारे पास आ गया rupees 1000 as a simple interest. अब रेट फाइंड करते हैं, formula is S I into hundred upon P into T. Then S I कितना है आपका 1000 इंटू हंड्रेड, then rate कितना है, प्रिंसिपल है हमारा 4000, रेट तो हमें फाइंड करना है, टाइम है 8 ईयर्स। देखिए टू जीरो टू जीरो से कैंसिल, वन जीरो वन जीरो से, एंड देन ये भी कैंसिल हो सकते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा, एंड ट्वेंटी फाइव और एट एक टेबल में नहीं आते, तो आपका रेट आ गया 25/8%। आप चाहें तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं, बट आप ऐसे भी रहने दे सकते हैं, बिकॉज हमें रेट नहीं, एक्चुअली क्वेश्चन में तो टाइम फाइंड करना है, रेट हमें इसलिए चाहिए क्योंकि हमने सेकंड पार्ट के लिए टाइम फाइंड करना है। अब आप देखिए इस क्वेश्चन में 2 पार्ट्स थे, ये पार्ट 1 हो गया, आप लिख भी सकते हैं केस वन या पार्ट वन और पार्ट टू भी। अब देखिए पार्ट टू में हमें क्या दिया हुआ है, प्रिंसिपल ऑलरेडी गिवन है ट्वेंटी वन हंड्रेड, अमाउंट भी गिवन है twenty eight hundred and rate हमने फर्स्ट पार्ट में फाइंड कर लिया twenty five by eight. Simple interest find कर लेते हैं सबसे पहले। Amount that is twenty eight hundred minus principal, तो आपका आंसर आ गया रुपीज़ सेवन हंड्रेड। Then अब हमें क्या फाइंड करना है, टाइम। फॉर्मूला क्या है टाइम का, S I into hundred divided by P into R. अब एस आई कितना है आपका, एस आई है हमारे पास seven hundred into hundred, then principal is twenty one hundred, rate is twenty five by eight. And you all know that कि जब आपके पास डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन है तो आपको अपनी फ्रैक्शन को क्या करना है, रेसिप्रोकल। तो आप कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी फाइव ओवर एट की प्लेस पे आप लिखेंगे एट ओवर ट्वेंटी फाइव। रेसिप्रोकल हो गया, एट हमने लिख दिया न्यूमिरेटर में। Then देखिए जीरो जीरो कैंसिल, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। Then अब आगे कटिंग इसकी हो सकती है, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, देन एट फोर ज़ा थर्टी टू अपॉन थ्री ईयर्स। अब देखिए हमारा आंसर आ गया thirty two over three years, thirty two over three years. अब हमें क्या करना है, हम इसको क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं मिक्स फ्रैक्शन में। देन मंथ और ईयर में भी हमारा आंसर आ सकता है, या सीधा मिक्स फ्रैक्शन में भी अपना आंसर दे सकते हैं। जब हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो आपका आंसर आ गया थ्री वन ज़ा three, then zero is your remainder, then three zero ज़ा zero and two is your remainder. अब आपका आंसर आया टेन टू ओवर थ्री ईयर्स। आप ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं, और अगर आपको मंथ्स में कन्वर्ट करना है तो आप डायरेक्टली ऊपर कर सकते थे। मंथ और ईयर में कैसे कर सकते थे, आपके पास टेन ईयर आ गए, आप टेन ईयर्स को अलग रहने दीजिए। देखिए यहाँ पे टेन ईयर्स, टेन ईयर में क्या ऐड हो रहा है, टू ओवर थ्री। ये इसको हमने क्या बनाना है, ईयर्स बनाना है, मंथ बनाना है। मतलब हमारे पास ईयर में तो ऑलरेडी है ना टू ओवर थ्री ईयर्स। मंथ बनाने के लिए ट्वेल्व से करेंगे मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री फोर ज़ा थ्री फोर ज़ा एट, तो आपका आंसर क्या आया, eight years and ten years and eight months. Years हमारे पास टेन है और मंथ कितने हैं, एट। देखिए टेन ईयर्स तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी फाइंड कर लिए थे, हमारा आंसर आया था टेन टू ओवर थ्री ईयर्स। हमने बस टू ओवर थ्री को कन्वर्ट कर लिया मंथ्स में, तो हमारा आंसर आ गया। चलिए अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए आपको क्या फाइंड करना है। क्वेश्चन फाइव है आपका What sum of money lent at 6.5% per annum will produce the same interest in 4 years as 7500 produce in 6 years at 5% per annum, which means आपको वो सम ऑफ मनी निकालनी जिसको हम लेंट कर दें किसी को, जैसे पैसे आपने दिए, अपनी मनी दी है, कितने ईयर्स के लिए, फोर इयर्स के लिए आपने मनी दी है, रेट दी है उसका सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, कितने पैसे आप इन्वेस्ट करेंगे कि आपको सेम इंटरेस्ट मिले जो आपको इस पे मिलेगा। Seven seventy five hundred produce in six years at five percent. Then आपको क्या करना है सबसे पहले, तो इस इस क्वेश्चन को भी हमें टू केस में करना है, केस वन एंड केस टू। देखिए इन द केस वन सबसे पहले आप लिखेंगे प्रिंसिपल क्या गिवन है। Principal is that is given to us seventy five hundred rupees और you can say that seven thousand five hundred rupees. Rate is five percent per annum and in the same question time is given to us that is six years. Time is six years in the case one. Now अब आप इस पर तो सिंपल इंटरेस्ट फाइंड कर सकते हैं ना। The formula is P into R into T upon hundred. Then your principal is seventy five hundred, rate is five and time is six years. Divide कर देंगे हंड्रेड से, zero zero cancel, then seventy five and six five ज़ा थर्टी, दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं and we get rupees two thousand two hundred fifty. This is your simple interest. And in the case one उन्होंने क्या बोला था, कितनी सम ऑफ मनी हम इन्वेस्ट करें जिससे हमें सेम इंटरेस्ट मिले। इट मीन्स हमें सम ऑफ मनी तो नहीं पता, तो प्रिंसिपल आपका पी ही रहेगा, but according to this in the case two हमारे पास जो जो गिवन है हम वो लिखते हैं। In the case two rate is given to you that is six point five percent per annum and then time is four years, time is also given and simple interest हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया है रुपीज़ टू थाउजेंड टू फिफ्टी, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट ही दोनों केसेस में सेम रखना था। देन अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले आपको क्या फाइंड करना है, प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल प्रिंसिपल का फॉर्मूला होता है ऐसा ही, जो भी हमारा इंटरेस्ट आया into hundred divided by P R into T. क्योंकि प्रिंसिपल फाइंड करना है तो आर इंटू टी लिखेंगे, S I two two five zero into hundred upon six point five into four. अब हम क्या करते हैं, सिक्स पॉइंट फाइव का डेसिमल हटा के क्या कर देंगे, हम ऊपर लगा देंगे एक टेन। कैसे आया हमारे पास ten in the numerator, because आप देखिए सिक्स पॉइंट फाइव था हमारे पास, सिक्स पॉइंट फाइव को अगर आप डेसिमल रिमूव करेंगे तो आप ऐसे लिखेंगे, डेसिमल की प्लेस पे वन, पीछे एक डिजिट है पॉइंट के बाद डेसिमल के बाद, एंड हमने वन ज़ीरो पुट कर दी। नाउ सिक्सटी फाइव क्या बन जाना था आपका, यहाँ पर सिक्सटी फाइव हमारे पास आना था, सिक्सटी फाइव ओवर टेन आ गया, यहाँ पर आपका सिक्सटी फाइव ओवर टेन आना था। देन अब आपको क्या करना है कि रेसिप्रोकल कर देना होता है, तो टेन आपका कहाँ चला गया, ऊपर इन द न्यूमिरेटर। तो हमने ऐसे इसको सॉल्व कर दिया।
देन अब कटिंग कर लेते हैं जितनी हो सकती है। देखिए फोर के टेबल में फोर वन ज़ा एंड फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा, देन फाइव के टेबल में फाइव फाइव ज़ा एंड फाइव कितना आ जाएगा हमारे पास थर्टीन ज़ा। तो आपने देखना है थर्टीन के टेबल में ये नंबर जाता है कि नहीं जाता। तो आप देखिए सीधा तो थर्टीन के टेबल में इनमें से कोई नंबर नहीं जा रहा, तो हम क्या करते हैं प्रिंसिपल फाइंड करने के लिए ऊपर वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं। Two two five zero into five ten ज़ा फिफ्टी अपॉन थर्टीन, उनको मल्टीप्लाई करके हमारे पास आ गया one one two five double zero upon thirteen. अब आपको क्या करना है, दोनों को डिवाइड कर देना है, पूरा पूरा नहीं जा रहा, इट मीन्स आपका आंसर डेसिमल्स में आ जाएगा। अब आप देखिए मेरा आंसर क्या आया, eighty six hundred fifty three point eight four three. मैंने डेसिमल के बाद थ्री डिजिट तक फाइंड किया है, पर हम डेसिमल के बाद ओनली टू डिजिट तक भी आंसर दे सकते हैं। तो हमें क्या कर देना है, राउंड ऑफ। कैसे राउंड ऑफ करेंगे, देखिए अगर मुझे डेसिमल के बाद टू डिजिट तक आंसर लेना है, इट मीन्स ओनली फोर तक लेना है, तो आपको क्या करना होता है, जब आप राउंड ऑफ करना है तो आपको उस नंबर के नेक्स्ट नंबर को देखना है। देखिए हमारा नेक्स्ट नंबर क्या है, सिक्स। तो अगर आपका नेक्स्ट नंबर फाइव या फाइव से मोर देन है, बड़ा है फाइव से, तो आपको अपने प्रीवियस नंबर में वन ऐड करना होता है। तो फोर में वन ऐड कर देंगे तो हमारे पास आ गया फाइव। इट मीन्स हमारा आंसर आया rupees eight thousand six hundred fifty three point eight five. In question number six हमें क्या दिया है, a certain sum amounts to this in four years and same sum amount rupees four thousand fifteen six years. Find the rate percent and the sum. हमें सम भी नहीं गिवन, रेट भी नहीं गिवन, क्योंकि एक इक्वेशन हमें पता हो, जैसे सम गिवन है तो हम रेट फाइंड कर लेंगे, रेट गिवन तब भी हम सम फाइंड कर सकते हैं। इसमें दोनों ही नहीं गिवन और सिंपल इंटरेस्ट भी नहीं गिवन। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले हमें क्या बोला है कि इन फोर इयर्स हम लिख सकते हैं, इन जो स्टार्टिंग में हमें गिवन है, in four years sum amounts to, कितनी अमाउंट बन गई, amounts to rupees three thousand eight hundred twenty five and in six year, six years में हमारा सेम सम क्या बन गया, अमाउंट्स टू, आपका सम सेम है, मीन्स प्रिंसिपल सेम है, अमाउंट चेंज हो गई। सिक्स इयर्स में आपकी अमाउंट हो गई फोर थाउजेंड फिफ्टी। देयरफॉर आपके पास इंटरेस्ट कितना आया टू इयर्स का, interest for two years is equal to, आपको ग्रेटर नंबर में से अपना स्मॉलर नंबर माइनस कर देना है और आपके पास इंटरेस्ट आ गया रुपीज़ में 225। ये इंटरेस्ट हमारा कितना आया है, 2 इयर्स का। अब देखिए फर्स्ट 4 इयर्स का भी इंटरेस्ट हम फाइंड कर सकते हैं टोटल ऐसे ही इसकी हेल्प से। तो इंटरेस्ट फॉर 2 इयर्स, अगर आपको इंटरेस्ट फाइंड करना है जैसे यूनिटरी मेथड से हम करते हैं इंटरेस्ट फॉर 1 ईयर, तो अगर हमें सिर्फ 1 ईयर का इंटरेस्ट फाइंड करना है तो हम 2 ईयर के इंटरेस्ट को 2 से डिवाइड कर देंगे। एंड इफ़ हमें फाइंड करना है इंटरेस्ट फॉर 4 इयर्स, अभी आपको क्लियर हो जाएगा हम 4 इयर्स के लिए इंटरेस्ट क्यों फाइंड कर रहे हैं। तो हम 1 ईयर के इंटरेस्ट को 4 से कर देंगे मल्टीप्लाई, टू वन ज़ा टू टू ज़ा टू ट्वेंटी फाइव को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास आंसर आएगा 450। अब हमें इसका क्या बेनिफिट हुआ करने का, देखिए अब हमने यहाँ पर इंटरेस्ट फाइंड कर लिया ना 4 इयर्स का, तो आप लिख सकते हैं इंटरेस्ट कितना है हमारे पास, 4 इयर्स का इंटरेस्ट है रुपीज़ दिस। अगर इंटरेस्ट 4 ईयर का ले रहे हैं तो क्वेश्चन में हमारा टाइम क्या हो गया, 4 इयर्स एंड टाइम और सम हमने दोनों लिख दिए। अब आपको अगर रेट फाइंड करना है तो आप क्या फॉर्मूला लगाएंगे, एस आई इंटू हंड्रेड, then ये ऐसा ही है ना 4 इयर्स का, पी इंटू टी। अब आपका सिंपल इंटरेस्ट कितना है, 450 इंटू हंड्रेड, और प्रिंसिपल हमें कितना दिया था क्वेश्चन में, प्रिंसिपल था आपके पास। अब आपने एक और चीज़ यहाँ पे फाइंड करनी है, हमें ये प्रिंसिपल अमाउंट गिवन थी ना, प्रिंसिपल हम फाइंड कर सकते हैं। कैसे, देखिए प्रिंसिपल आप कैसे फाइंड करेंगे, प्रिंसिपल का फॉर्मूला होता है अमाउंट माइनस इंटरेस्ट, जहाँ सिंपल इंटरेस्ट लिख सकते हैं। अब देखिए अमाउंट आफ्टर 4 इयर्स कितनी है, इतनी। अगर आप अमाउंट में से इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे जो 4 इयर्स का इंटरेस्ट है, हम सारे फॉर्मूलाज को एक बार यहाँ पे देखते हैं। अमाउंट का फॉर्मूला क्या हो गया, principal plus simple interest. Simple interest का फॉर्मूला हो गया, आप ऐसा ही भी लिख सकते हैं, यहाँ पे आप लिखेंगे अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। इसी फॉर्मूला से हम प्रिंसिपल का फॉर्मूला भी क्रिएट कर सकते हैं। कैसे, अगर हमें प्रिंसिपल फाइंड करना है तो हम अमाउंट में से इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे। अब इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से देखें तो आपके पास अमाउंट भी है आफ्टर 4 इयर्स की एंड इंटरेस्ट भी है 4 इयर्स का। तो 4 इयर्स के अमाउंट में से अगर हम इंटरेस्ट को माइनस कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा प्रिंसिपल, स्टार्टिंग में जो गिवन था वो प्रिंसिपल आ गया। तो आप प्रिंसिपल की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे एंड टाइम कितना है हमारे पास, 4 इयर्स। अब कटिंग कर देते हैं, आंसर आ जाएगा फोर वन ज़ा फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा, देन फाइव के में फाइव फाइव ज़ा फाइव सिक्स ज़ा, देन फाइव सेवन ज़ा एंड फाइव फाइव ज़ा। अगेन फाइव के में जा सकता है, फाइव वन ज़ा फाइव, देन फाइव थ्री ज़ा एंड फाइव फाइव ज़ा, यहाँ पर फाइव वन ज़ा, देन थर्टी। इसको अगेन फाइव के में कट कर लेते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव सेवन ज़ा एंड फाइव नाइन्टी ज़ा। देन नाइन के टेबल में नाइन वन ज़ा एंड ज़ीरो, नाइन टेन ज़ा एंड नाइन थ्री ज़ा। और आपके पास अब रेट क्या आ गया, ऊपर 10 और नीचे 3 है, तो हम फाइनल रेट लिख देंगे अपना।
रेट परसेंट हमारे पास आ गया टेन ओवर थ्री परसेंट। तो आप चाहो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके three one by three percent लिख सकते हो। अब हमने रेट फाइंड कर लिया और प्रिंसिपल हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया था rupees three thousand three hundred seventy five. Question number six भी हमने कंप्लीट कर लिया एंड आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर अप करते हैं question number seven. At what rate percent of simple interest will the interest on this be one fifth of itself in four years? At what rate of simple interest, कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे will the interest on, इस प्रिंसिपल पे अगर हम इंटरेस्ट चार्ज करेंगे वो हो जाएगा वन फिफ्थ ऑफ इटसेल्फ। सबसे पहले देखिए आपको प्रिंसिपल कितना दिया है क्वेश्चन में, प्रिंसिपल हमें गिवन है थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टीन और आपका सिंपल इंटरेस्ट हो जाएगा one fifth of itself, means जो प्रिंसिपल हमें दिया है उसके। देन फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एंड ज़ीरो, हमारा सिंपल इंटरेस्ट आ गया सेवन फिफ्टी। एंड देन टाइम हमें दिया हुआ है फिफ्टीन ईयर्स, नहीं पहले हमें टाइम कितना दिया है इन फोर ईयर्स, तो यहाँ पे हम पहले लिख देते हैं फोर ईयर्स। टाइम आपके पास आ गया फोर ईयर्स। देन अब आपको क्या करना है, what will it amount in fifteen years. तो पहले आपको फोर इयर्स के लिए बताया, तो उससे उसकी हेल्प से हम क्या कर लेंगे, अपना फाइंड कर लेंगे रेट ऑफ इंटरेस्ट। इसका फॉर्मूला है S I into hundred then P into T. Simple interest है आपका seven fifty into hundred, principal three seven five zero, then time है four years, zero zero cancel, again five के टेबल में कट कर सकते हैं, फाइव फिफ्टीन ज़ा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव एंड फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब कटिंग करके क्या आ गया आपके पास, फिफ्टीन वन ज़ा एंड फिफ्टीन फाइव ज़ा, देन अगेन फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ट्वेंटी ज़ा, फोर वन ज़ा एंड फोर फाइव ज़ा। इट मीन्स आपके पास रेट आ गया फाइव परसेंट। रेट हमने फाइंड कर लिया। जो फर्स्ट पार्ट में करना था at what rate of simple interest five percent पे अगर आप थ्री सेवन फाइव ज़ीरो पे वन फिफ्ट मतलब फाइव परसेंट चार्ज करते हैं इन फोर ईयर्स, तो आपके पास इंटरेस्ट आएगा seven fifty rupees. Then what will it amount to in fifteen years, fifteen years में कितनी अमाउंट होगी, तो आप क्या कर सकते हैं, सीधा फिफ्टीन ईयर्स के लिए सिंपल इंटरेस्ट भी फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए आपके पास प्रिंसिपल तो सेम ही रहेगा three seven five zero, then rate भी हमने फाइव कर लिया है फाइव परसेंट। एंड अब हमें क्या फाइंड करना है, व्हाट विल अमाउंट। अमाउंट के लिए टाइम पहले लिख देते हैं, टाइम कितना दिया है फिफ्टीन ईयर्स का। अमाउंट के लिए सिंपल इंटरेस्ट हमें आना चाहिए, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला हो गया P into R into T upon hundred. अब देखिए हमने सारी वैल्यूज पुट कर दी है फॉर्मूला में, आपको क्या करना है सबको मल्टीप्लाई कर लेना है। मल्टीप्लाई करके हमारे पास आ गया ये नंबर इसको हंड्रेड से अगर हम डिवाइड करेंगे, आप सीधा कर दीजिए, डेसिमल लगा दीजिए। देखिए नीचे टू ज़ीरोज़ हैं, टू डिजिट छोड़ के डेसिमल। आप ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल भी कर सकते थे, पर मैंने यहाँ पे ज़ीरो कैंसिल इसलिए नहीं की क्योंकि हम मनी टर्म में कर रहे हैं तो पॉइंट फिफ्टी ऐसे आ जाएगा, लास्ट पे फिफ्टी पैसे। तो आपके पास Simple Interest आया rupees two thousand eight hundred twelve point five zero, जो हमारे फिफ्टी पैसे को रिप्रेजेंट कर देगा लास्ट में। अब हमें फाइंड करनी थी अमाउंट, हमें बताना है फिफ्टीन ईयर्स बाद अमाउंट कितनी होगी। अमाउंट का फॉर्मूला होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। देन आपका प्रिंसिपल है थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी, आपको उसमें ऐड कर देना है two thousand eight hundred twelve point five zero. इन दोनों को ऐड करके हमारे पास अमाउंट आ गई rupees six thousand five hundred sixty two point five zero. Amount after fifteen years. This is your answer. आज हमने क्वेश्चन नंबर सेवन तक अपनी एक्सरसाइज नाइन भी कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट वीडियो हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर एट से। एंड आई होप आप सबको अच्छे से क्लियर है क्वेश्चन, आपको बस प्रैक्टिस करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share, subscribe and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहे। Thank you for watching.